पाठ तीन, शब्द और वाक्य। पूर्ण अर्थ प्रकट करने वाले वर्ण समूह को शब्द कहते हैं। पूर्ण अर्थ प्रकट करने वाले शब्द समूह को वाक्य कहते हैं। शब्द वर्णों को मिलाने से वर्ण समूह बनते हैं। दिए गए वर्ण समूह को पढ़ो। जू त रा जूतरा। छु क आ छुक आ। की ल ड़ कीलड़। क्या ऊपर दिए गए वर्ण समूहों का कोई मतलब निकल रहा है? नहीं, इनका कोई मतलब नहीं निकल रहा है। अब इन्हीं वर्ण समूहों में वर्णों का स्थान बदल दिया गया है। इन्हें पढ़ो और देखो। तराजू तराजू। कछुआ कछुआ। लड़की लड़की। हम देखते हैं कि क्रम बदल देने से वर्ण समूहों का स्पष्ट अर्थ निकल रहा है। ये तीनों वर्ण समूह शब्द है। वाक्य। शब्दों के समूहों से वाक्य बनते हैं। वाक्य बनाने के लिए भी शब्दों को सही क्रम में रखना पड़ता है। दिए गए शब्द समूहों को पढ़ो। फूल बगीचे रहे खिल हैं। इस शब्द समूह का कोई अर्थ नहीं निकल रहा है। अब इसी शब्द समूह को इस प्रकार पढ़ो। बगीचे में फूल खिल रहे हैं। इस शब्द समूह में शब्दों का सही क्रम होने से पूरी बात समझ में आ रही है। अतः जिस शब्द समूह से एक पूर्ण अर्थ पता चले उसे वाक्य कहते हैं। वाक्य विभिन्न प्रकार के होते हैं। वाक्य सूचना या जानकारी देते हैं। यह मेरा विद्यालय है। मैं कक्षा दो में पढ़ता हूँ। हम दोनों साथ साथ खेलते हैं। रोहन मेरा सबसे अच्छा दोस्त है। हमारे घर पास पास हैं। यह ताजमहल है। इसे शाहजहाँ ने बनवाया था। यह दुनिया का आठवां आश्चर्य है। नहीं वाले वाक्य भी सूचना देते हैं। इस टोकरी में कुछ भी नहीं है। यह टोकरी प्लास्टिक की नहीं है। यह टोकरी नई नहीं है।
प्रश्न वाले वाक्य से हम जानकारी लेते हैं। तुम कहाँ जा रहे हो? मैं पार्क में जा रहा हूँ। तुम्हारा भाई कैसा है? वह ठीक है। कुछ प्रश्नों का उत्तर हाँ या नहीं में देते हैं। क्या तुमने लाल किला देखा है? हाँ, मैंने लाल किला देखा है। क्या यह कार तुम्हारी है? नहीं, ये कार मेरी नहीं है। धन्यवाद।